अगली खबर उना से है उना जिले और कुटलहट विधानसवाक्षित्र के करीब 40 गाउं टाउन एंड कंट्री प्लानिंग में शामिल किये जाने का विरोध शुरू हो गया है इसी मामले को लेकर सम्मंदित ग्राम पंचाइट के प्रधानों और अन्य ग्रामिनों के महत्पूर्ण बैठक उना में हुई है बैठक में भाजबा के पूरुव प्रदेश अध्यक्ष और विधायक सत्पाल सिंग सत्ती मुख्य रूप से शामिल हुए सभी जन प्रतिनिध्यों ने प्रदेश सरकार और टाउन एंड कंट्री प्लानिंग में भाग द्वारा इन गाउं को अपने अधीन किये जाने पर विरूज जताया है सती ने कहा कि सरकार ने इन गाउं को ऐसी कौन सी सुविधा दो साल में दी है जिसके बदले इन लोगों पर भारी भरकम टैक्स का बूज लादा जा रहा है प्रदेश सरकार से मांग की गई है कि इस अधिसूचना को तुरंत प्रभाव से रद किया चाहिए नहीं तो इसके खिलाफ व्यापक प्रदर्शन किया चाहेगा गॉर्मनेट को पहले फीजिकल वेरिफिकेशन करनी चाहिए गामों के अंदर जाकर के जन्व सुनवाई करनी चाहिए लोगों के अगर कोश काया था तो उसको सुनना चाहिए क्या वो जाना चाहते हैं टौन कंट्री प्लानिंग में नहीं जाना चाहते हैं और गॉर्मनेट जब आ जाएगी तो लोगों को दिखते होंगी लोगों को अपना घर बनाने के लिए नक्षा पास कराना पड़ेगा और उसके साथ साथ नक्षा बनाने के लिए पैसे देने पड़ेंगे फिर नक्षा पास करूआने के लिए पैसे देने पड़ेंगे और लोगों का NOC मिलेगा तब ही बेली पानी लगेगा तो गाम बाड़ों को ऐसी मसीवत में नहीं डालना चाहिए तो उस टाउन कंट्री प्लाने के अंदर इन 40 ग्राम पचैतों के चोटे-चोटे गामों को लेने का ब्रोध करने के लिए आज हम लोग जहां पर कठे आए हैं